मैं मीना प्रवेश चौहान आपका स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kavita Sangrah में। आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे गणेश विसर्जन के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की ये वीडियो। आप घर पर गणेश विसर्जन कैसे कर सकते हैं, इसकी वीडियो हमारे चैनल पर आ चुकी है, आप उसे देखें। यदि आप डेढ़ दिन के बाद गणेश विसर्जन करना चाहते हैं तो इसके लिए शुभ समय है एक सितंबर 2022 बृहस्पतिवार के दिन दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से लेकर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा और इसके बाद शाम को पाँच बजकर सात मिनट से छः बजकर पैंतालीस मिनट तक अच्छा समय रहेगा। तीसरे दिन गणेश विसर्जन का शुभ समय 2 सितंबर 2022 को सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट से दस बजकर तैंतालीस मिनट तक, शाम को पाँच बजकर सात मिनट से छः बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। यदि पाँच दिन के गणेश जी का विसर्जन करना चाहते हैं तो 4 सितंबर रविवार को सुबह सात बजकर चौंतीस मिनट से बारह बजकर उन्नीस मिनट तक, दोपहर में एक बजकर छप्पन मिनट से तीन बजकर इकतीस मिनट तक और शाम को छः बजकर चालीस मिनट से दस बजकर पचपन मिनट तक विसर्जन कर सकते हैं। यदि सातवें दिन गणेश विसर्जन करना चाहते हैं तो 6 सितंबर मंगलवार को प्रातःकाल नौ बजकर ग्यारह मिनट से एक बजकर पचपन मिनट, दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट से पाँच बजकर चार मिनट तक और शाम को आठ बजकर तीन मिनट से नौ बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच विसर्जन किया जा सकता है। यदि आप अपने घर पर गणपति जी को स्थापित करते हैं तो गणपति जी का विसर्जन शुक्रवार 9 सितंबर 2022 को विशेष चौखड़िया मुहूर्त में गणपति विसर्जन करना चाहिए। प्रातःकाल मुहूर्त रहेगा छः बजकर पाँच मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट। इसके बाद अपराह्न मुहूर्त शाम के पाँच बजे से छः बजकर इकतीस मिनट तक चर का चौखड़िया रहेगा। रात्रि मुहूर्त के अनुसार नौ बजकर छब्बीस मिनट से दस बजकर बावन मिनट तक रात्रि में लाभ के चौखड़िए में भी विसर्जन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।